चलिए हम हम दूसरा टॉपिक को करते हैं, फटाफट इसको जल्दी से करते हैं। आप देखिए इस टॉपिक का नाम है fairness in executive action. Fairness in executive action मतलब एग्जीक्यूटिव जो हैं उनके एक्शंस में वो जो भी एक्शन लेते हैं, जो भी काम करते हैं, जो भी एक्ट करते हैं, उन तमाम कार्य में क्या फेयरनेस हो सकता है और कैसे हो सकता है। क्योंकि जो एग्जीक्यूटिव है ये LAW के जानकार नहीं है, ये कोर्ट नहीं है। कोर्ट में बात समझ में आती है कि चलो यहाँ पे प्रोसीजरल LAW फॉलो होगा, यहाँ पे तमाम LAW के जानकार हैं, यहाँ पे जज बैठे हुए हैं, वकील बैठे हुए हैं।
Sir sir sir
बीच में मत, बीच में मत टोकिए, लास्ट में जब मैं कर दूँ कंप्लीट तब टोकिए, बीच में टोकने से पूरा रिदम टूट जाता है।
सर इससे रिगार्डिंग एक, एक सर प्लीज सर एक क्वेश्चन था।
पूछिए क्या क्वेश्चन है आपका?
ओके सर। सर मेरे यहाँ पे मेरे डिस्ट्रिक्ट में मैं सर कमिश्नरी ऑफिस गया था पापा के काम से कुछ मतलब पापा को ही काम था मुझे भी नहीं था। तो सर वहाँ पे मैंने देखा कि जो कमिश्नर साहब हैं सर वो भी सिविल केसेस पे जो है वो भी जो है हियरिंग सुन रहे हैं सर।
ठीक है, अब ये जो चीज है ये इस टॉपिक के बाद पूछा जा सकता था या नहीं पूछा जा सकता था? अब ये बताइए आप पहले, थोड़ा पेशेंस रख लीजिए। इससे क्या होता है ना, आपका प्रोडक्टिविटी, आपका जो जो भी मैं करूँगा आपके लिए ही ये सुविधाजनक है। अदरवाइज मैं भूल गया कि मैंने क्या बताया, अभी मैं सब कुछ दिमाग से निकल गया।
सर वैसे
हाँ,
सर इसमें हैंड रेज का भी ऑप्शन आता है।
अरे हैंड रेज कितना करेंगे भाई, ग्रेजुएशन करके अब LAW करने वाले हैं यार, बच्चे थोड़ी ना है, ट्वेल्थ वाले इलेवेंथ वाले तो है नहीं, हाथ उठाएँगे और फिर वो करेंगे। ठीक है, इतना तो कॉमन सेंस होना चाहिए ना कि
नहीं सर वो क्योंकि क्लास के बीच में बिल्कुल बोलते तो हैंड रेज करके पूछ सकते हैं ना तो आपको भी पता चल जाएगा।
हाँ वही नहीं भी हैंड रेज करें तो लास्ट में टॉपिक के लास्ट में पूछ लें, वो ज्यादा बेटर होगा। ठीक है, मैं बताऊँगा, हर क्वेश्चन को बताऊँगा यार, मेरे पास ऐसा नहीं है कि मैं क्वेश्चन नहीं बताऊँगा, आपका पेशेंस रखिए, लेकिन रिदम टूट जाएगा तो फिर आपका नुकसान हो जाएगा। मुझे पता नहीं मैंने क्या बताया, मैं अब मेरे पास कुछ प्रिपेयर्ड नहीं होता है, ऐसा नहीं कि मैं कुछ आया पढ़ के आया और यहाँ पे बक दिया, वैसा कुछ नहीं होता। मेरे दिमाग में जो चलता है उसी को मैं एग्जाम्पल लेके बताता हूँ। चलो फिर से मैं शुरू करता हूँ, आपका क्वेश्चन जो है एड्रेस बाद में करूंगा। ठीक है, Fairness In Executive Action, इसमें क्या कर रहा है कि इन मैटर्स ऑफ एग्जीक्यूटिव और administrative action judicial review, ये मैं नहीं बता रहा था, कुछ और बता रहा था ताकि पूरा होलिस्टिक व्यू बने। मैं ये कह रहा था कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो ऑफिसर होते हैं, आईएएस ऑफिसर रहें, आईपीएस ऑफिसर रहें या किसी और क्षेत्र के ऑफिसर रहें, उनके पास LAW की जानकारी हो जरूरी नहीं है। वो यदि एग्जीक्यूटिव हैं तो उनका काम है LAW को पालन करवाना, तो पालन करवाने के लिए LAW की जानकारी होना बहुत जरूरी नहीं है। और यही कारण है कि आईएएस और आईपीएस को law as a law mandatory नहीं करा गया। थोड़ा बहुत दो चार सेक्शन बता दिया जाता है, कितने भी बड़े आईपीएस ऑफिसर रहे, अभी आपने एग्जांपल देखा हाथरस में एडीजीपी मतलब एडीजी रैंक के अधिकारी कहते हैं ये रेप नहीं हुआ, तो क्या हुआ, इससे साफ ये तो झलक गया कि इनके पास LAW की जानकारी नहीं है, इतना तो पता चल गया।
तो ये आप बिल्कुल गलत फहमी में मत रहिएगा कि जो ऑफिसर बड़े होते हैं, आईएएस ऑफिसर हैं, बड़े बड़े आईएएस आईपीएस ऑफिसर हैं, तो LAW के जानकार हैं, LAW का एल भी नहीं पता होता है इनको। बहुत सारे ऐसे केसेस होंगे जब आपको पता चलेगा कि इनको कुछ पता ही नहीं है, ठीक है। लेकिन यह है कि चलो इनके लिए लीगल एडवाइजर होता है तो उस तरीके से काम ये कर पाते हैं, तो उसको छोड़िए। तो ऑब्वियस सी बात है, तो ये जब LAW के जानकार नहीं है तो LAW को कैसे फॉलो करेंगे? एक बेसिक सवाल जो हमारे पास आता है, यदि LAW के जानकार नहीं है तो LAW को फॉलो कैसे करेंगे? और LAW को यदि फॉलो नहीं करेंगे तो किस बात का एग्जीक्यूटिव? एग्जीक्यूटिव किस बात का? एग्जीक्यूटिव का मतलब ये होता है कि आप LAW को फॉलो करवाएँगे, क्योंकि Judiciary जो है वो LAW को इंटरप्रेट करेगी, लेजिस्लेटिव जो है वो LAW को बनाएगी और आप LAW को फॉलो करेंगे। अरे LAW आएगा तभी तो फॉलो करेंगे आप, तो फिर कैसे करेंगे? तो ये बात समझ में आ गया कि देखो ये LAW इतना आसान नहीं है, सारे आईएएस आईपीएस और सारे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर को नहीं आ सकता, प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है, नहीं आ सकता। अभी मैं बताऊँ आपको कुछ ऐसे एग्जाम्पल जो सुप्रीम कोर्ट जो है केसेस को जब स्ट्रक डाउन करने के बाद भी कई सालों तक पुलिस जो है उसी <laughs> सेक्शन पे एफआईआर दर्ज कर रही है, जबकि पता है कि वो जो है वो ऑलरेडी स्ट्राइक डाउन हो गया। इनको पता ही नहीं है LAW, क्या करेंगे बेचारे, कुछ नहीं कर सकते हैं, ना ही ट्रेनिंग इनको दी जाती उस तरीके से, इनका भी गलती नहीं है। खैर अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि अब ये तो मुझे पता चल गया कि इनको LAW की जानकारी नहीं है, तो फिर कैसे काम होगा? यदि LAW की जानकारी नहीं होगी और ये कोई भी एक्शन लेंगे तो LAW के इन अकॉर्डेंस में लेंगे, इसकी गारंटी क्या होगी, कैसे इंश्योर करेंगे? बड़ा मुश्किल बात है। और LAW के इन अकॉर्डेंस में यदि डिसीजन ये नहीं लेते हैं तो फिर किस बात का रूल ऑफ LAW? फिर तो रूल ऑफ मैन होगा। एक आईएएस ऑफिसर को जो मर्जी आए वो करे, एक आईएएस आईपीएस ऑफिसर को जो मन आए वो करे, तो फिर रूल ऑफ LAW का क्या सिग्निफिकेंस रह जाएगा? इसीलिए यहाँ पे हमने एक अलग तरीके से एक LAW के बारे में बात करा और इसको पूरा का पूरा नाम रख दिया administrative law. और हमने कहा कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव काम काज में जो भी छोटी मोटी LAW की रिक्वायरमेंट होगी, कम से कम इतना तो जान लो भाई, यदि इतना भी नहीं जानोगे तो तुम ब्लंडर कर दोगे, और ब्लंडर करोगे तो नुकसान गवर्नमेंट का होगा, नुकसान जनता का होगा, कोर्ट में मैटर जाएगा, जो LAW के जानकार हैं तो आपको लताड़ भी लगाएँगे और उसके बाद आपका डिमोशन होगा, वो अलग बात है। तो कम से कम एक जो बेसिक LAW है, बेसिक ढांचा है, बेसिक स्केलेटन है, कम से कम इतना तो पता कर दो। तो पूछा गया क्या है ये बेसिक ढांचा, तो ये जो बेसिक स्केलेटन है उसी को कहते हैं administrative law. मतलब वैसा LAW जो एडमिनिस्ट्रेशन के कामकाज में काम आता है, एडमिनिस्ट्रेटिव काम में इसकी जरूरत पड़ती है, उसी को हम कहते हैं administrative law. बहुत ही सिंपल है और ये उम्मीद की जाती है कि जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होंगे वो इतना तो LAW जानते ही होंगे, तभी तो वो अपना काम कर सकते हैं, अन्यथा वो काम अपना नहीं कर सकते। और इसी चीज को हमने administrative law कहा। और administrative law basically PNJ, principle of natural justice के प्रिंसिपल से गवर्न होता है। मतलब कोई LAW की जानकारी नहीं है और यदि प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस पता है तो एडमिनिस्ट्रेटिव काम सही से हो जाएगा। प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस दो तीन बातें कहता है। पहली बात यह कहता है कि no one should be जज in his or her own cause. अपने ही कॉज में कोई भी अपने से जज नहीं हो सकता। जैसे यदि आईपीएस ऑफिसर किसी व्यक्ति को पकड़ते हैं, किसी को गिरफ्तार किया और खुद ही अपने सीनियर ऑफिसर के पास ले जाए और बोले कि जी इसको जो है जेल भेज दीजिए, पुलिस के पास ये पावर नहीं होता कि वो उसको जेल भेज सक, भेज देते, क्योंकि यदि पुलिस जेल भेज देगी तो किसी LAW का वायलेशन हो या ना हो वो तो बाद में होगा, लेकिन प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का वायलेशन हो गया। No one should be जज in his own cause. अरे पुलिस डिपार्टमेंट अपने ही कॉज में अपने ही ऑफिसर के पास ले जा रहा है, बोलो जेल भेज दो, तो ये तो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के अगेंस्ट हो गया। तो यही कारण है कि पुलिस जब भी पकड़ती है तो क्या करती है, सुप्री ये जो मजिस्ट्रेट है उनके पास ले जाती है, ताकि उनका डिपार्टमेंट अलग हो जाता है। वो चाहते तो अपने सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के पास भी ले जाते, वो चाहते तो अपने डीआईजी के पास भी ले जाते, लेकिन ऐसा नहीं करते क्योंकि वो सेम ही डिपार्टमेंट के हैं। तो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का पहला principle, no one should be जज in his own और कॉज। समझ में आ गया बात को? दूसरा चीज है hear to the other party, hear to the other party. जैसे मान के चलिए कि आप कोई भी चीज केस आप ले गए पुलिस में, अब वहां पे उसको एक तरफा देख करके फटाफट जो है उस पे काम शुरू हो जाए, ये भी जरूरी नहीं है। जब भी इन्वेस्टिगेशन होगा एक तरफा इन्वेस्टिगेशन नहीं होता, उसमें दोनों पार्टी जिसपे एलिगेशन लगा रहे हैं उनको भी बुलाया जाएगा, उनको समन करा जाएगा, उनका भी बयान लिया जाएगा और वो जो भी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते हैं वो सारा चीज आप जो है रिपोर्ट में, पुलिस रिपोर्ट में रखा जाएगा और बाद में मजिस्ट्रेट को सौंपा जाएगा। तो यहाँ पे जो दूसरा प्रिंसिपल कहते हैं कि hear to the other side, दूसरे साइड को सुनो, उसको बोलने का मौका दो। ऐसा नहीं कि आप बोलने का मौका नहीं दिया और उसके बाद जो है आपने छोड़ दिया और, और आपने रिपोर्ट बना करके भेज दिया, नहीं, ये एक फॉल्टी इन्वेस्टिगेशन होगा और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर जो है administrative law को पालन करना होता है इनको। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं, यदि आप किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, यदि किसी यूनिवर्सिटी में आप पढ़ रहे हैं और मान के चलिए कि आप चोरी करते पकड़े गए एग्जामिनेशन में और आपको वो क्या करती है, हटा दिए, बोल दिए कि नहीं जी हम इनरोलमेंट खत्म करते हैं आपका जी, मैं आपको नहीं पढ़ने दूंगा। जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी LAW फैकल्टी में बहुत ज्यादा कड़क है, यदि आपको पकड़ लिया चोरी करते हुए तो हो सकता है आपका डिग्री खत्म कर दे, बहुत ज्यादा टफ है। तो उस सिचुएशन में मान के चलो कैसे करेगा वो, क्या होता है कि यूनिवर्सिटी लेवल पे, चूंकि university is also an executive administrative body है ना, तो ये भी जुडिशियल बॉडी तो है नहीं, तो इसमें भी क्या होता है कि यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होते हैं जिनके पास आपका केस जाएगा। अब केस आएगा तो वो क्या करेंगे, सबसे पहले मान के चलो कि आप चोरी कर रहे थे, सच में आपका मोबाइल मिल गया, मोबाइल में जो चीजें थी आपको सारी चीजें उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड सारा कुछ मिल गया, इसके बावजूद भी, इसके बावजूद भी वो आपको डायरेक्ट खत्म आपका एनरोलमेंट नहीं कर सकते। सबसे पहला काम वो ये करेंगे कि आपको जो है एक नोटिस देंगे और नोटिस में ये लिखा रहेगा कि हाँ जी बताइए कि आपको क्यों नहीं इस यूनिवर्सिटी से हटा दिया जाए। क्या कारण है आप 10 दिन के अंदर 15 दिन के अंदर 20 दिन के अंदर टाइम दिया जाएगा और बोला जाएगा आप लिख करके दीजिए। ये क्या है? ये बेसिकली है जो आपका दूसरा प्रिंसिपल मैंने बताया कि hear to the other side, चाहे सब कुछ मेरे सामने है इसके बावजूद भी ये मेरा काम है कि हम दूसरे पार्टी को मौका दें, क्या कुछ बोलना चाह रहा हो, कुछ बात हो, ऐसे बिना उसको सुने मैंने देख लिया कि हाँ जी मोबाइल पकड़ा गया, इसी के नाम पे है, आधार कार्ड इसमें है, सब चीज इसका डॉक्यूमेंट में है, तो सीधे खत्म करो, क्यों ही सुनेंगे। यदि आप ऐसे करेंगे तो administrative law का वायलेशन हो जाएगा, और यदि administrative law का वायलेशन होगा और मैटर कोर्ट में चला गया तो फिर आपको भी पनिश किया जा सकता है, दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए दूसरा प्रिंसिपल यह है कि आप दूसरे को सुनिए। तीसरा प्रिंसिपल जो कई बुक में मिलेगा आपको, कई बुक में नहीं मिलेगा। तीसरा प्रिंसिपल आता है स्पीकिंग ऑर्डर। स्पीकिंग ऑर्डर नाम से ही पता लगता है कि वैसा ऑर्डर जो खुद ही बोल दे, <laughs> खुद ही बोल दे। स्पीकिंग ऑर्डर मतलब ये हुआ कि जो ऑर्डर पास होगा, जो भी चीजें आप लेंगे डिसीजन, उसमें रीजन को मेंशन करेंगे। आप लिखेंगे ये कारण था इसलिए मैंने इस व्यक्ति को निकाल दिया यूनिवर्सिटी से। तो तीसरा प्रिंसिपल क्या हुआ कि रीजन्ड ऑर्डर होना चाहिए, या फिर इसको स्पीकिंग ऑर्डर भी कहते हैं। बेसिकली तीन ही प्रिंसिपल को ये क्या करना होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर को फॉलो करना होता है। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि ये तीन प्रिंसिपल को भी 90% एडमिनिस्ट्रेटर फॉलो नहीं करते हैं, चाहे वो पावर के नशे में धुत होते हैं या फिर उनको पता नहीं कौन सी गर्मी होती है, भगवान जाने, लेकिन ये तीन छोटे छोटे प्रिंसिपल को भी नहीं फॉलो करते हैं। और जब भी मैटर कोर्ट में जाता है तो यही निकल के आता है कि इन्होंने पावर का मिसयूज कर दिया। अब बताइए आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनको याद नहीं हुआ, अभी फिंगर टिप्स में नहीं है कि तीन क्या प्रिंसिपल है? कितने लोग हैं ऐसे जिनको समझ में नहीं आया? आप में से कोई बताइए कौन कौन सा प्रिंसिपल मैंने बताया है, एक बार बताइए, दोबारा बताइए, याद करिए, इसको दिमाग में डालिए तभी होगा। बताइए दो मिनट में जल्दी फटाफट।
Sir principle of natural justice और दूसरा प्रिंसिपल दूसरा principle listen to other side और तीसरा सर स्पीकिंग ऑर्डर जिसमें कि जिस जो भी ऑर्डर या डिसीजन लेंगे उसमें रीजन मेंशन करना होगा।
अरे ये जो आपको बताया गया ना तीन, वो basically principle of natural justice ही है। प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस एक हेडिंग है, उसके अंदर तीन प्रिंसिपल, अलग अलग प्रिंसिपल मैंने बताए, आपने एक मिस कर दिया है। दूसरे लोग कोई बता सकते हैं?
Sir, no one can be judge on his own case.
अपने ही उसमें नहीं जज।
Yes.
हाँ हाँ जी सर।
बताइए बताइए। अरे बोलो भाई, इतना तब से बके जा रहे हैं, बोलो तो जल्दी
सर मतलब वो जैसे कि
Sir, no one can be judged.
बोलो बोलो।
सर कोई अपने ही कॉज में जज नहीं बन सकता।
Sir, no one can.
हाँ और और बताओ,
Sir, audi alteram partem and uh, speaking order.
और कोई दूसरा बताओ ना, कोई दूसरा, इसको छोड़ दो और कोई दूसरा बताओ। याद नहीं हो रहा आप लोग को क्या? दीपिका बताओ आप, तीनों बताओ, तीनों बताओ।
Sir, here are the sides.
दीपिका जो बोल रही थी, तीनों, तीनों।
सर वही तो ती, तीन है। No one can be जज in his own case sir, मतलब जैसे कि वो अपने ही, जैसे कि अगर पुलिस किसी को अरेस्ट कर, करते हैं, जैसे कि आईएएस, वो अपने से अप लेवल के जो उनके ऑफिसर्स हैं वो उनके सामने उनको नहीं, उनके बेसिस पे अरेस्ट नहीं कर सकते, मतलब खुद वो नहीं कर सकते उस केस में।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप लोग इसको
और सर सेकंड था कि कोई एक्यूज्ड है तो किसी को एक्यूज्ड बोला है तो उस, उसकी, उसको भी सुना जाएगा, उसको भी रीजन देने का टाइम दिया जाएगा कि उसने ऐसा क्यों करा है।
ठीक, ठीक है,
और third speaking order sir reason mention करना पड़ेगा अगर वो ऑर्डर पास करते हैं तो कोई।
ठीक, ठीक है। ये बेसिकली तीन जो है इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, बाकी छोटे मोटे और प्रिंसिपल हैं। administrative law जब आप पढ़ोगे LAW में आकर के, तब चीजें वहाँ पे क्लियर हो जाएँगी कि और क्या-क्या चीजें हैं। तो वो छोटी-छोटी चीजें हैं जो आपको टेक्निकल जब LAW की जानकारी लेंगे तब आप, आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। लेकिन अभी के लिए अभी आप इतना समझिए कि तीन बेसिक प्रिंसिपल ऐसे हैं जिनको आपको फॉलो करना चाहिए। अब यही चीज को हम देखते हैं, इतना बड़ा चीज पूरा पैराग्राफ लिखा हुआ है, देखते हैं कि आखिर इसमें आ, क्या चीज लिखा हुआ है, मुझे नहीं पता। आ, एक बार देख लेते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। देखिए क्या कहता है, fairness in executive action, और इसमें कहता है कि इन मैटर्स ऑफ एग्जीक्यूटिव और administrative action judicial review practice of courts have often employed doctrines like principle of natural justice, reasonableness, मैंने आपको बताया था स्पीकिंग ऑर्डर रीजन उसमें देना पड़ेगा। प्रोपोर्शनलिटी की बात करता है, मतलब जो भी आप डिसीजन लेंगे प्रोपोर्शनेट रूप में लेंगे, ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल, आ, गलती इतना सा है और बड़ा इतना बड़ा पनिशमेंट दे दिया, ऐसा नहीं करेंगे, प्रोपोर्शनेट होना चाहिए। लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन की बात करता है, डिस्कस बिलो, आप देखेंगे कुछ कुछ चीज इसमें बता दिया जाएगा, बाकी जो तीन इंपॉर्टेंट था मैंने आपको बता दिया है। कहता है there is a Latin phrase audi alteram partem, इसी को कहते हैं, which literally means listen to the other side. ये मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, दोबारा नहीं बताऊँगा मैं। ये नाम याद रखिएगा, ऑडी अल्ट्रम पार्टम, इसको लैटिन वर्ड है तो इसको आप जो है समझ लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन में आ सकता है कि ऑडी अल्ट्रम पार्टम का मतलब क्या होता है। मीनिंग जो है मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। The phrase is an established principle in the Indian law practice and was applied by the Supreme Court in several cases, including the landmark decision in the Maneka Gandhi versus Union of India. Maneka Gandhi और यूनियन ऑफ इंडिया में जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे, पासपोर्ट अथॉरिटी, जो उनके, अ, जो पासपोर्ट था उनको इंपाउंड कर दिया था, उनको सीज कर दिया था बिना रीजन दिए हुए। तो मैंने बोला था ना कि रीजन तो दे दो उसको, रीजन डिसीजन होना चाहिए, दूसरे साइड को सुनो, उसको सुना भी नहीं और उसके पासपोर्ट को ले लिया। ठीक है, तो यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का वायलेशन हो गया था। Her passport was confiscated by the government authorities without giving her any chance और प्रायर हियरिंग। तो hear to the other side वाला वायलेट हो गया, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का वायलेट हो गया। मैंने बोला था ना आपको कि ये कितने बड़े ऑफिसर हो जाएँ लेकिन ये तीन बेसिक बेसिक प्रिंसिपल भी इनसे फॉलो नहीं होता है। दुखद इस बात का है।
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, इन्वोकिंग द जुडिशियल रिव्यू। और ये जो है यदि आप नहीं करते हैं तो फिर कोर्ट क्या करता है, जुडिशियल रिव्यू को इन्वोक करता है, जुडिशियल रिव्यू को यूज करता है और फिर आपको अपने कोर्ट में बुलाता है और फिर दिक्कतें शुरू हो जाती है आपकी। कहता है invoking its judicial review power in administrative matter, the Supreme Court held that in the matter of confiscation of passport a hearing should have been given to the petitioner in the interest of the principle of natural justice. तो जब आपने पासपोर्ट उसका ले लिया, अरे कम से कम उसको सुन तो लो, अरे उसको मौका तो दो बोलने का कि क्या बोलना है उसको, आपने सुना ही नहीं उसको। और यदि आप नहीं सुनते हैं उसको तो ऑब्वियस सी बात है ये जो है, ये जो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का ग्रेव वायलेशन है। फिर बात करता है consequently a hearing was given and the passport was return to her. और बाद में जब मैटर कोर्ट में आया तो फिर क्या हुआ कि ये जो है बाद में जब उनको लग गया कि अब तो मैटर हाथ से निकल गया, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का वायलेशन हो गया, उसके बाद जो है, अ, कोर्ट में जब मैटर आया तब बाद में उनको हियरिंग दिया गया और उसके बाद पासपोर्ट उनको रिटर्न करने का आदेश दिया गया कोर्ट से। This is an example where the court adopted the principle of post decisional hearing. अब यहाँ पे, अ, नॉर्मली क्या होता है, पोस्ट डिसीजनल हियरिंग जो है, मैं आपको इसको समझाता हूँ। यूजुअली क्या होता है कि जब भी कोई चीजें होती है, जैसे आप चोरी करते हुए पकड़े गए तो पहले आपको सुना जाएगा, पहले आपको बोलने का मौका दिया जाएगा, तब डिसीजन लिया जाएगा कि क्या यूनिवर्सिटी आपको रखेगी या निकालेगी। लेकिन मान के चलिए कुछ ऐसा केस आप सोचिए कि पहले निकाल दे आपको यूनिवर्सिटी, जैसे ही मोबाइल आपका पकड़ा गया एग्जामिनेशन हॉल में, फटाफट 10 मिनट के अंदर आ गया कि भैया आपको निकाल दिया गया है। उसके बाद आप ये सुनने का मौका मिल रहा है, उसके बाद आपको बुला रहे हैं कि हाँ बताइए जी, आ, आपको तो निकाल दिया गया है, अब आप बताइए अपने बारे में कुछ बोलना चाहते हैं तो बताइए। तो ये तो वेस्टेज हो गया, ये तो बेकार हो गया इस तरीके से। तो बोल रहा है कि जो रूल है वो कहता है प्री डिसीजनल हियरिंग, डिसीजन लेने से पहले बोलने का मौका दो उसको, डिसीजन लेने के बाद बोलने का मौका दोगे तो क्या फायदा इस मौके का। तो इस केस में यह कहा गया कि मान के चलो कि कुछ ऐसा सिचुएशन अराइज हो जाता है जहाँ पे आप प्री डिसीजनल हियरिंग नहीं दे सकते। यदि आप प्री डिसीजनल हियरिंग देंगे तो व्यक्ति को पता लग जाएगा और व्यक्ति भाग जाएगा। उस सिचुएशन में आप क्या कर सकते हैं, कम से कम डिसीजन लेने के बाद तो उसको मौका दीजिए। और इस केस में यह कहा गया कि पुलिस अथॉरिटी जो पासपोर्ट अथॉरिटी थी उन्होंने कहा कि यदि हम इसको ये बताते कि पासपोर्ट तुम्हारा हम लेने जा रहे हैं तब तो ये भाग जाती दूसरे कंट्री में, फिर हम कैसे पकड़ते इसको, तो ये तो मजबूरी में मुझे पकड़ना पड़ा। तब कोर्ट बोला कि तुम कुछ भी हो, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस को तो वायलेट कर ही दिया, लेकिन कोर्ट ने यह भी कहा कि इन केस यदि कैसा ऐसा इमरजेंसी आ जाए जिसमें आपको इंस्टेंटली काम करना पड़े, आपके पास समय नहीं है कि आप नोटिस देंगे, ये करेंगे वो करेंगे, इन दैट सिचुएशन आप डिसीजन ले लीजिए जो लेना है, और डिसीजन तो बाद में चेक होगा, और उसके जस्ट बाद आप उस व्यक्ति को सुनिए, उस व्यक्ति को बोलने का मौका दीजिए। इसी को कहा गया पोस्ट डिसीजनल हियरिंग। और इसमें लिखा है या नहीं I don't know, लेकिन ये जो चीज है आप ध्यान में रखिए कि pre decisional hearing is a rule. हमेशा यही फॉलो होगा कि प्री डिसीजनल हियरिंग डिसीजन लेने से पहले सुनना है व्यक्ति को, लेकिन post decisional hearing is an exception. कुछ ऐसे एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस आ जाएं जहां पे आप डिसीजन लेने से पहले नहीं सुन सकते हैं, उस सिचुएशन में पोस्ट डिसीजनल हियरिंग करना होता है, जरूरी है, तभी आप बच पाएंगे, otherwise principle of natural justice का वायलेशन मिलेगा और आपको, अ, फिर दिक्कत, अ, पनिश किया जा सकता है। This is an example where the court adopted the principle of post-decisional hearing in situation of urgency where prior hearing is not feasible and recognized that a chance of hearing cannot be debarred completely. तो बोला कि किसी भी सूरत में, चाहे वो कितना भी ग्रेव मैटर हो, ये जो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस जिसमें ये कहता है कि hear to the other side, you cannot rule out, you cannot take this right from that person. तो आपको यदि प्री डिसीजनल हियरिंग नहीं दे रहे हैं उसको, तो कम से कम डिसीजन जब ले लिया कि पासपोर्ट उसका छीन लिया, उसके बाद तो उसको सुन लो कि क्या कह रही है वो। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है to deal with the question of secrecy and the related inefficiency and corruption in the administration, courts had, had, have adopted the judicial method of requiring disclosure of reason to support any other order or decision, decision delivered by the administration. ये चीज को मैंने आपको बताया था ना, रीजन्ड ऑर्डर, मैंने बताया था ना स्पीकिंग ऑर्डर, वो यही चीज है, क्योंकि इतना ज्यादा करप्शन है कि रीजन यदि नहीं देंगे तो जो मर्जी आएगा वो करेंगे। तो इस ये बता रहा है यहाँ पे NCERT कि इस, इसको करप्शन को कम करने के लिए जरूरी है रीजन देंगे, रीजन देंगे तो यदि गलत रीजन देंगे कोर्ट में जाएगा, मैटर खत्म हो जाएगा। This requirement hold good even when a statute और legislation does not provide for the require, uh, for this requirement. Courts have emphasized that the right to provide reasons is an inherent part of justice delivery. बोलता है कि इनहेरेंट पार्ट है जस्टिस डिलीवरी सिस्टम का, और उस सिचुएशन में आपको देना ही पड़ेगा रीजन, नहीं देंगे तो व्यक्ति सेटिस्फाई नहीं होगा। इसीलिए जब भी आप कोर्ट के केसेस को देखते होंगे तो ये कई सौ पेजेस के होंगे, हजार पेजेस के होंगे, उसमें क्या होता है, उसमें रीजन ही दिया होता है ताकि व्यक्ति को सेटिस्फेक्शन मिल जाए। आगे बढ़ते हैं, कहता है फर्दरमोर जुडिशियल मेथड और disclosure requirement deter the practice of arbitrary action by the official and offers legal safeguard to the victims. Also by notifying the aggrieved about the reason, such disclosure satisfy the requirements of the principle of natural justice. अब ये कह रहा है कि यदि आप रीजन देंगे तो ये जो ऑटोमेटिक जो चीज होती है आर्बिट्ररी काम करने की, अपने मन मर्जी की काम करने की, वो मन मर्जी वाली चीजें नहीं चलेगी, वो मन मर्जी वाली चीजें रुक जाएगी और वो मन मर्जी वाले यदि चीजें रुकेगी तो ऑब्वियस सी बात है क्या होगा, आपका जो जस्टिस सिस्टम होगा वो अच्छा होगा, आपका जो ऑर्डर होगा वो अच्छा होगा, जो भी व्यक्ति है उसको क्या मिलेगा, उसको सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा, और सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा तो कोर्ट केसेस भी कम होंगे, क्योंकि कोर्ट केसेस तभी होते हैं जब व्यक्ति सेटिस्फाई नहीं होता है। व्यक्ति को सेटिस्फेक्शन नहीं मिला तो क्या हुआ, वो कोर्ट में जाएगा, और कोर्ट में जाएगा तो फिर एडमिनिस्ट्रेटिव इनकम्पिटेंस के वजह से कोर्ट केसेस बढ़ेंगे। आपको क्या लगता है, ये कोर्ट केसेस यदि ज्यादा होते हैं, बढ़ते हैं, उसका सबसे बड़ा कारण होता है कि जो एग्जीक्यूटिव है वो सही से अपना काम नहीं करता है, क्योंकि जो एग्जीक्यूटिव के अगेंस्ट केसेस जाते हैं कोर्ट में, क्यों जाते हैं, क्योंकि आप सेटिस्फाई नहीं कर पा, करवा पाते हैं लोगों को, और यही कारण है कि वो चैलेंज किया जाता है फिर कोर्ट ऑफ LAW में, वही मैकेनिज्म है। तो ये जो चीज है, कहा गया कम से कम प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस को तो फॉलो कर दें, और यदि सिर्फ प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस को फॉलो करेंगे तो भी जो है आराम से एडमिनिस्ट्रेशन आपका चल सकता है, और यदि इतना भी नहीं करेंगे तो फिर कोलैप्स कर जाएगा एडमिनिस्ट्रेशन। और हम आज और कल देख रहे हैं चीजें किस तरीके से काम चल रही है। इतने बड़े-बड़े ऑफिसर भी प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के दो तीन सिंपल से प्रिंसिपल को भी अपने दिमाग में नहीं बिठा पाते हैं, ये दुर्भाग्य है। तो चलिए अभी लेक्चर खत्म होगा, उसके बाद हम फिर से जुड़ेंगे और फिर से इस टॉपिक को आज पूरा का पूरा।